सब्सक्राइब करिए Dhanu Ki Duniya यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें। जय श्री राधे मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Dhanu rashi वाले जातकों के 22 July 2020 के दैनिक Rashifal के बारे में। चलिए मित्रों, आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। सफलता उन्हीं को नसीब होती है जो कार्य के प्रति समर्पण का भाव रखते हैं। चलिए मित्रों, जान लेते हैं क्या कहता है aaj ka panchang, कैसा रहेगा aaj ka panchang के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, दिनांक रहेगा आज का 22 July 2020, तिथि द्वितीया है जो संध्या के सात बज के तेईस मिनट तक चलेगी। नक्षत्र अश्वलेषा है जो संध्या के सात बज के पंद्रह मिनट तक रहने वाली है। पक्ष शुक्ल पक्ष है, योग सिद्धि है जो दोपहर के दो बज के चौवन मिनट तक रहेगी। दिन आज का बुधवार रहेगा। आज सूर्योदय पाँच बज के सैंतीस मिनट पे होगा, वही सूर्यास्त सात बज के सत्रह मिनट पे। दोस्तों, आज का चंद्रोदय छः बज के उनसठ मिनट पे होगा सुबह के, वही चंद्रास्त संध्या के अर्थात रात्रि के आठ बज के इक्यावन मिनट पे। चंद्र राशि कर्क रहेगी जो संध्या के सात बज के पंद्रह मिनट तक चलेगी। ऋतु वर्षा ऋतु चल रही है। दिन काल आज का तेरह घंटे चालीस मिनट उनचालीस सेकंड का होगा। दोस्तों, शक संवत 1942 चल रहा है, कली संवत 5122 है, वही विक्रम संवत 2077 है। दोस्तों, मास अमांत श्रावण है, वही मास पूर्णिमांत श्रावण भी है। शुभ और अशुभ समय की बात करें आज की, तो मित्रों आज का शुभ समय यानी कि अभिजीत मुहूर्त आज कोई भी नहीं है। आज कोई भी शुभ कार्य होने के योग नहीं बन रहे हैं। वही अशुभ समय की बात करें अर्थात दुष्ट मुहूर्त दोपहर के 12 बजे से दोपहर के बारह बज के चौवन मिनट तक चलेगा। राहु काल दोपहर के बारह बज के सत्ताईस मिनट से दोपहर के दो बज के नौ मिनट तक। कंटक संध्या के पाँच बज के अट्ठाईस मिनट से संध्या के छः बज के बाईस मिनट तक। यम घंट सुबह के आठ बज के इक्कीस मिनट से सुबह के नौ बज के पंद्रह मिनट तक। दोस्तों, आज का दिशा शूल उत्तर रहने वाला है। तो मित्रों, ये रहा aaj ka panchang. मित्रों, आपका शुभ अंक आज का दो रहने वाला है और वही शुभ रंग लाल और मैरून है। बुरी दिशा उत्तर दिशा है। उत्तर दिशा में जाते समय सावधानी बरतें, अन्यथा ना ही जाएं तो बेहतर है। चलिए मित्रों, जान लेते हैं आपके दिन के बारे में संक्षिप्त में, फिर जानेंगे पूरे विस्तार से।
स्वास्थ्य की बात करें तो उस लिहाज से देखें तो दिन आपका बहुत ही अच्छा रहेगा। धन संपत्ति के दृष्टिकोण से दिन अच्छा व्यतीत होगा। पारिवारिक जीवन मित्रों आपका सामान्य से नीचे रहेगा। प्रेम संबंध के लिहाज से दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। व्यवसाय की बात करें तो दिन सामान्य रहेगा, वही वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। चलिए मित्रों जान लेते हैं आपके दिन के बारे में पूरी विस्तार से। किसी पुराने दोस्त से आज मुलाकात आपको खुश कर देगी। दोस्तों आज आप अगर वाहन चलाते हैं तो उस समय सावधानी बरतने की आवश्यकता है, ध्यान से चलाएं, दुर्घटना के योग बन रहे हैं। अगर आप वाहन सावधानी से नहीं चलाएंगे तो दुर्घटना के शिकार हो सकते हैं। या फिर घर में किसी चीज़ ऊंची वस्तु उतारते समय, अगर ऊंचाई पे चढ़ते समय ध्यान रखें, ठीक से चढ़ें। आपके घर से जुड़ा निवेश आज बहुत ही फायदेमंद रहेगा। नया रूप रंग, नए कपड़े लत्ते, नए यार दोस्त, आज का दिन ऐसे ही बीतने वाला है। आपकी आकर्षक छवि मनचाहा परिणाम देने वाली होगी। आपकी दफ्तर में हुए बदलाव से आपको आखिरकार लाभ ही आज मिलने वाला है। आज आप खुद को लोगों के ध्यान के केंद्र में पाएंगे। जब कोई आपके सहयोग की वजह से पुरस्कृत होगा या सराहा जाएगा तब। वैवाहिक सुख के दृष्टिकोण से आज आपको कुछ अनोखा उपहार देखने को मिल सकता है। तो मित्रों ये रहा आज का आपका राशिफल। उम्मीद करता हूँ मित्रों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पे नए आए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कमेंट सेक्शन में जय श्री राधे जरूर लिखें, जय भोलेनाथ लिखना ना भूलें। सावन का महीना चल रहा है, भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर बनी रहे, यही दुआ करते हैं। तो चलिए मित्रों हम लोग फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास सफाई रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए। जय श्री राधे। आज का दिन आपका शुभ हो।